Have had, has had, had had, क्या ये यूज़ किया भी जाता है या नहीं? जी हाँ, बिल्कुल किया जाता है और ये बिल्कुल सही है। अगर आपको भी इसमें कंफ्यूजन हो तो वीडियो में एंड तक बने रहें, क्योंकि इसके बिना आप अपनी कई सारी बातें English में कर ही नहीं सकते। जैसे आपको बोलना हो मेरे सिर में दर्द है, ये तो आसान है, आप बोलेंगे I have a headache. लेकिन अगर आपको बोलना हो सुबह से मेरे सिर में दर्द है, फिर आप कैसे बोलेंगे? तब आपको इसी का सहारा लेना होगा। अगर आप बोलते हैं I have a headache since morning, तो गलत हो जाएगा। याद रखिएगा इस बात को। अगर आप समझना चाहते हैं कि ऐसे सेंटेंसेस को आप कैसे बोलें और कैसे आप फ्लुएंट स्पीकर बन सके, क्योंकि ये तो ज़रूरी है ना बोलना, दिन भर की बातों में ही आता है। तो बस वीडियो में एंड तक बने रहे। Guys, my name is Kanchan, you are watching me on vidyasaa। अब देखिए, जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पे have had और has had, ये हम यूज़ करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। ओके, कब यूज़ करते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। और Had Had जो है इसे हम पास्ट परफेक्ट टेंस में यूज़ करते हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट टिप है वो मैं आज आपको दे देती हूँ यहाँ पे कि ये जो तीनों आपको दिख रहे हैं स्ट्रक्चर्स, इसमें क्या है कि जो बाद में आएगा वो हमेशा हैड आएगा। अगर आप सोचें कि यहाँ भी कभी हैज़ आ जाए या हैव आ जाए तो वो नहीं हो सकता। अगर आप इनके साथ इसे यूज़ कर रहे हैं तो बाद वाला हमेशा हैड ही होगा। अब बढ़ते हैं, आप सभी जानते हैं प्रेजेंट परफेक्ट में हम हैव का यूज़ करते हैं और हैज़ का यूज़ करते हैं और साथ में हम वी थ्री यूज़ करते हैं जो कि वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। तो अगर मैं बात करूं हेल्पिंग वर्ब्स की तो क्या है इसमें हैव और हैज़ हैं। हैव हैज़ क्या है? हेल्पिंग वर्ब्स हैं। हैव यूज़ करते हैं हम किसके किसके साथ? आई, यू, वी और दे के साथ। हैज़ हम यूज़ करते हैं ही, शी और इट के साथ। ठीक, तो ये आपने समझ लिया। एग्जाम्पल्स भी देख लीजिए। I have finished all my work, he has gone to the shop, मतलब मैं अपना पूरा काम फिनिश कर चुकी हूँ। यहाँ कह रही हूँ वह दुकान गया हुआ है, he has gone to the shop, तो काम पूरा हो चुका है ये कह रहे हैं। जब आप पास्ट में आते हैं तो आप यूज़ करते हैं हैड और फिर वी थ्री। अब यहाँ एक आसानी है आपके लिए कि हेल्पिंग वर्ब सिर्फ और सिर्फ हैड है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ हैड है जो कि सभी सब्जेक्ट्स के साथ चलता है। तो कैसे आप सेंटेंसेस बोलते हैं? He had finished all the work yesterday, कल उसने अपना सारा काम खत्म कर लिया था। She had gone out when I reached, जब मैं पहुंची तो वह बाहर गई हुई थी। तो ये हो गया पास्ट का, हमने सबके साथ हैड यूज़ करना है। अब हम आते हैं यहाँ पर जो हमें सीखना है। We use have had, has had and had had when the main verb is also have. आपने हेल्पिंग वर्ब तो समझ ली, आपको ये हेल्पिंग वर्ब दिखा, ये हेल्पिंग वर्ब दिखा और ये हेल्पिंग वर्ब दिखा, लेकिन ये जो हैड है ना तीनों में, ये क्या है? मेन वर्ब है, ये हैव की थर्ड फॉर्म है।
ठीक। तो जब मेन वर्ब भी हैव होगा और हम थर्ड फॉर्म कहाँ यूज़ करते हैं, परफेक्ट टेंसेस में, तो जब मेन वर्ब हैव है तो उसकी थर्ड फॉर्म हैड ही तो है, तो वही बस यहाँ यूज़ हुआ है। है बहुत ही सिंपल, केवल कंफ्यूजन ये हो जाती है क्या हम दो दो हेल्पिंग वर्ब साथ में यूज़ करते हैं? जी नहीं, हम दो दो हेल्पिंग वर्ब्स नहीं यूज़ कर रहे हैं। पहला हेल्पिंग वर्ब है, दूसरा वाला जो हैड है वो मेन वर्ब है और उस मेन वर्ब की बेस फॉर्म हैव है, ठीक। लेकिन हम यूज़ तो यही करेंगे ना वी थ्री, इसलिए हैड। सो यहाँ आते हैं I have had my meal, इसका मतलब मैंने मेरा खाना खा लिया है। So I have perfect tense के हिसाब से यहाँ हमने हैव लगाया हेल्पिंग वर्ब, और ये है इस हैव की थर्ड फॉर्म हैड। क्लियर? यहाँ आते हैं she has had her meal, उसने अपना खाना खा लिया है। तो यहाँ शी है इसलिए हैज़ आया, बट ये तो थर्ड फॉर्म ही आएगी ना, इसलिए हैड आएगा। अब यहाँ आते हैं we had had her meal, यहाँ इसका मतलब है हमने उसका खाना खा लिया था। तो हैड यहाँ पे क्या है, पास्ट के लिए हमने हैड यूज़ किया हेल्पिंग वर्ब, और ये मेन वर्ब। तो कुल मिला के यहाँ जो हमने हैव का यूज़ किया है उनकी थर्ड फॉर्म्स यूज़ की हैं, ये, ये और ये। और यहाँ इसका मतलब है टू ईट, मतलब खाना, खाने की क्रिया के लिए भी हम हैव का यूज़ करते हैं। तो ऐसे सेंटेंसेस में आपको have had, has had और Had Had दिखता है और आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत क्या है समझने की कि हम हैव का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं। जब आप ये समझ जाएंगे कि आप हैव का यूज़ मेन वर्ब के तौर पे कहाँ कहाँ करते हैं, मेन वर्ब मुख्य क्रिया के तौर पे, तब आप ऐसे सेंटेंसेस आसानी से बना लेंगे। तो देखिए पहला यूज़ है पजेशन। जब आप पजेशन बताते हैं कि कोई चीज़ किसी के पास हो उसकी बात करते हैं, तो आप हैव का यूज़ करते हैं एज अ मेन वर्ब। तो यहाँ है I have a car, मतलब मेरे पास एक कार है। यहाँ पे मैं एक नॉर्मल सेंटेंस बोल रही हूँ, ठीक। ये प्रेजेंट इनडेफिनिट में बनाया जाता है ऐसा सेंटेंस। लेकिन जब मैं ये कहूँगी I have had a car since I was seven, इसका मतलब है कि मेरे पास कार तब से है जब मैं सात साल की थी। तो अब देखिए आपको फ़र्क दिख रहा है, ये कह रहा है I have a car, अभी प्रेजेंट की बात, मेरे पास एक कार है। लेकिन यहाँ मैं कह रही हूँ जब मैं सात साल की थी तब से मेरे पास कार है। तो कोई चीज़ तब से अब तक मेरे पास है, तब मैं इसका यूज़ करूँगी, ठीक। तो I have, फिर हैव की थर्ड फॉर्म हैड, ठीक है। So I have had a car since I was seven, okay. अब है यहाँ पे I have had a dog since my childhood. मेरे बचपन से मेरे पास, मतलब जब मैं छोटी सी थी, मेरे बचपने से लेके अब तक मेरे पास एक डॉग है। I have had a dog since my childhood. तो यहाँ अभी तक की बात कर रहे हैं, पास्ट से अभी तक कोई चीज़ मेरे पास है तो have had का यूज़ कर रहे हैं। ये चीज़ क्लियर हुआ आपको? अब देखिए यहाँ पे मैंने कहा इसे हम प्रेजेंट के तरीके से बनाते हैं, क्योंकि इस पे जब हम नेगेटिव जाएंगे तो हम बोलेंगे I don't have a car. तो इसे समझने के लिए आप इसको इस तरीके से समझें। तो ये आपने देखा प्रेजेंट की बात, ठीक। अब हम आते हैं पास्ट में।
अब मैं कह रही हूँ I had a dog when I was little, जब मैं छोटी थी मेरे पास एक डॉग था। ये हो गया नॉर्मल सेंटेंस। लेकिन अगर मैं फिर से एक अवधि बताऊं कि कब तक मेरे पास डॉग था, कुछ समय तक था, ये बताना है, तो क्या बोलूँगी? I had had a dog since my childhood, बचपन से मेरे पास एक डॉग था। बिफोर आई ब्रॉट कैट्स, जब मैं बिल्लियाँ ले आई उससे पहले तक, ठीक। So before I brought cats. तो अब आपको दिख गया कि जब मैं छोटी थी तब से मेरे पास एक डॉग था, लेकिन कब तक था? जब तक मैं बिल्लियाँ ले आई, जब मैं बिल्लियाँ ले आई उसके पहले पहले तक था। तो यहाँ भी एक मैं ये बता रही हूँ कि पास्ट में कोई चीज़ शुरू हुई थी और वो तब तक मेरे पास थी, पास्ट में ही, अब नहीं है, तब मैं Had Had का यूज़ कर रही हूँ। अब आते हैं he has had a girlfriend since he was 15, ठीक है। तो यहाँ पर हम पास्ट की बात नहीं कर रहे हैं अभी, अभी हम मिक्स कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे हम प्रेजेंट वाला बता रहे हैं। He has had a girlfriend since he was 15, उसके पास उसकी गर्लफ्रेंड है कब से? जब से वो 15 साल का था तब से। तो Has Had मतलब अभी भी है, स्टिल हैज़ अ गर्लफ्रेंड। और जब मैं कहूँगी, यहाँ पर आ जाते हैं, he had had a girlfriend for 4 years but not now, उसके पास 4 साल तक, ठीक है, 4 साल तक उसकी एक गर्लफ्रेंड थी बट अब नहीं है। तो समझ में आया, पास्ट की बात कर रहे हैं। इस सेंटेंस में आते हैं she has had 4 children in the past 6 years, पिछले 6 साल में उसके 4 बच्चे हुए, ठीक। So she has had, got it. तो यहाँ पे हम क्या करें, जब प्रेजेंट की बात करते हैं तो हम Have Had वाला स्ट्रक्चर लेते हैं। अगर सब्जेक्ट she है, ही है, इट है तो हम वहाँ पे हैज़ का यूज़ कर लेते हैं। बाकी पास्ट में जाते हैं तो Had Had बोलते हैं, जब हम ये बता रहे हैं कि कोई चीज़ किसी के पास थी, ओके। अब आते हैं इलनेस। इलनेस के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं। I have had a headache all day, मैंने कहा I have a headache, मेरे सिर में दर्द है। और मैं कह रही हूँ पूरे दिन से, मतलब पूरे दिन मेरे सिर में दर्द रहा, तो मैं बोलूँगी I have had a headache all day. Doctor के पास जाके आप यही बताएंगे कि मेरे सिर में पूरे दिन से दर्द है, तो आप क्या बोलेंगे, I have had a headache, okay. अगर प्रेजेंट एकदम राइट मोमेंट की बात करेंगे तब आप हैव, सिर्फ हैव का यूज़ करेंगे। अब यहाँ आते हैं I have had a cold for 2 days, 2 दिनों से मुझे जुकाम है, सो I have had. अब क्योंकि ड्यूरेशन आ रहा है ना, यहाँ पे ड्यूरेशन दे रहे हैं तो Have Had use कर रहे हैं। अब पास्ट में आते हैं I had had a cold last week, पिछले हफ्ते मुझे जुकाम था, तो किसी समय के लिए था तो हमने आई Had Had इस तरीके से यूज़ किया है। अब आते हैं ईटिंग फूड एंड मील्स, ठीक। तो कुछ खाने के लिए ईटिंग फूड एंड मील्स, कुछ पीने के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं। So she has had her soup, मतलब उसने अपना सूप पी लिया है।
सो, यहाँ पे हमने इसे एज अ हेल्पिंग वर्ब, यहाँ पे मेन वर्ब्स, हर जगह ये मेन वर्ब हैव की थर्ड फॉर्म यूज हुई है, इसका ध्यान रखिएगा। He had had his soup, उसने अपना सूप पी लिया था। I had had my meal yesterday, कल मैंने मेरा खाना खा लिया था। किसी समय पर मैं खा चुका था, चुकी थी, तब मैं Had Had बोलूँगी। अब आते हैं events, actions, experiences and activities, इनके लिए भी हम हैव का यूज़ करते हैं। मैं आपको ये कहूँ तो गलत नहीं होगा कि हैव का यूज़ बहुत जगहों पर होता है, इसलिए हैव को आप अच्छे से समझ लें अगर आप एक फ्लुएंट स्पीकर बनना चाहते हैं, बहुत ज़रूरी है। I am going to have a bath, यहाँ पे I am going to have a bath, ठीक, एक्शन है यहाँ पे, मैं नहाने जा रही हूँ, नहाने के लिए हम हैव अ बाथ का यूज़ करते हैं, तो ये एक नॉर्मल सेंटेंस है। बट अगर मैं बोलूँ मैं नहा चुकी हूँ तो मैं बोलूँगी I have had a bath, ठीक, तो यहाँ पे ये इस हैव की थर्ड फॉर्म यूज़ हो गई। यहाँ daddy had had a bath, daddy ने नहा लिया था या चुके थे, तो पास्ट की बात। Last weekend I just wanted to relax, पिछले वीकेंड पर मैं रिलैक्स करना चाहती थी because I had had a busy week, क्योंकि पूरा हफ्ता बहुत बिजी थी मैं। सो Had Had पूरा एक अंतराल हम दिखा रहे हैं, एक अवधि दिखा रहे हैं, तो हम इसे यूज़ कर रहे हैं had had. Let's have a party, चलो पार्टी करते हैं। यहाँ पे हैव नॉर्मल यूज़ हुआ है तो पार्टी करने के लिए भी हम हैव वर्ब का यूज़ करते हैं। अब हम यहाँ बोल रहे हैं we had had a party last weekend, पिछले वीकेंड पर हमने पार्टी की थी, तो ये हेल्पिंग वर्ब, ये मेन वर्ब। क्लियर? शुरू शुरू में टिपिकल लग रहा होगा, थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन डोंट वरी गाइस, आपको ये सभी चीज़ें आसानी से आ जाएंगी अगर आप इनकी प्रैक्टिस कर लेते हैं तो। जब आप कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं बस इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए। और हाँ, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, क्योंकि ऐसे वीडियोस डेली आती हैं, तो आप कुछ ना कुछ डेली ज़रूर सीखेंगे। साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, ऑल पर क्लिक कर देंगे, सभी नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगी। तो अब आते हैं स्लीपिंग पे। स्लीपिंग के लिए, अ, स्लीप करना हो, रेस्ट करना हो, तो आप हैव का यूज़ करते हैं as a main verb. So have you had a rest, क्या तुमने आराम कर लिया? Have you had, यहाँ ये थर्ड फॉर्म यूज़ हुआ है। I have had a rest, अब यहाँ आई हैव को मैंने जोड़कर यूज़ किया। spoken english में ज़्यादातर कॉन्ट्रैक्शंस यूज़ करते हैं, तो जितने भी सेंटेंसेस मैंने आपको बताया उनकी कॉन्ट्रैक्शंस में प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। So I have had a rest, मैंने आराम कर लिया है। I haven't had any rest since morning, मैंने सुबह से बिल्कुल आराम नहीं किया है। I haven't had. I had had a terrible dream when you were out, जब तुम बाहर थे तो मैंने बहुत बुरा सपना देखा था। So I had had a terrible dream. Okay, he woke up screaming, वह चीखते हुए उठ गया because he had had a bad dream, क्योंकि उसने बुरा सपना देखा था।
So again had had, past की बात करेंगे, सिंपल है, Had Had लगा दिया, हो गया। अब आते हैं कॉन्वर्सेशंस एंड इंटरेक्शंस। कॉन्वर्सेशन करने के लिए भी हम हैव का यूज़ करते हैं as a main verb. I think I have had a chat with you before, मुझे लगता है मैंने आपसे पहले बात की है, ठीक। तो यहाँ पे हैड क्या है, हैव की third form. So have a chat मतलब किसी से बात करना। They had had a big argument when they got together, जब वो साथ में इकट्ठा हुए थे तो उनकी बहुत बड़ी झड़प हो गई थी, बहस हो गई थी। So they had had, past की बात की हमने। अब आते हैं ट्रैवल पे। ट्रैवल में भी, ट्रैवल के दौरान बहुत सारे ऐसे फ्रेजेस यूज़ होते हैं जिसमें आप हैव को as a main verb use करते हैं, जैसे have a nice trip, have a safe journey, have a pleasant journey. तो यहाँ पर देखिए एक सवाल हम बना सकते हैं, have you had a pleasant journey, क्या तुम्हारी यात्रा सुखद रही? Yes I have had a pleasant journey, हाँ मेरी यात्रा सुखद रही। तो यहाँ पे ये जो हैड है ये हैव की थर्ड फॉर्म है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये कितना आसान है, हर जगह पर ये जो हैड है ये हैव की थर्ड फॉर्म है, इसलिए आप have had, has had, had had use कर सकते हैं। अब बारी है वीडियो को शेयर करने की, जल्दी से शेयर कीजिए सभी के साथ ताकि हर कोई अच्छी English बोल सके और आप उनके साथ प्रैक्टिस कर सके। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक भी करें। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।